इस कागज में देश के कुछ ऐसे लोगों के नाम हैं जो बहुत ही बड़े और नामचीन हैं और यही लोग हमें हमारी मन्जिल तक पहुँचाएंगे पर क्यों? इनकी कमजोरी के कारण इन्हें सिर्फ एक चीज से प्यार है पुरानी आठ मगर इन लोगों में से किसी ने हमारे साथ दोका किया या गद्दारी की तो तो हमारे वो साथे किस दिन काम आएंगे जो हमारे लिए जान भी दे सकते हैं मगर झाहरा गद्भाईंगे जो हमारे विए जाएंगे ऊज़ में आएंगे अज़ी दिन कांवे आएंगे तो हमारे साथर इन्हें आएंगे लिए गदानगे विएंगे विएंगे खुछ शुछेंगे अविएंगे अश्र फ् Northwest झाल झाल जल्दी, जल्दी, जल्दी आंडिये, कुछ नहीं होगा कोई थेया, कुछ नहीं होगा, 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 कुछ आप सब यही रुकिया था दोर सब क्या लगता है अपको इन मतलब उन तो बहुत निकल गए लेकिन क्या आप कुछ को नहीं दीजे असार उची Mr. दीजे Please have passions अगरता है सर को कुछ हो है कुछ नहीं होगा देया को कुछ नहीं होगा पेले भी एसे कहीं चटके खा चुका है वो पिज्दे हफ्ते ही को नहीं लगी थी अवरभ इस बग बॉंब ब्लास्ट समझ दिने आता है इसका और हॉस्पिल का नाता कब टोटेगा वेसे अभीजित यह ब्लास्ट रुआ कैसा है पता निसा अचानक एक धमाका हुआ और मेरी आपके सामने उसके कार के धच्चियों होगे सर मुझे लगता है इस ब्लास्ट का संबंद सौरत की मौत से जिसे अमने टी-सी-पी चितरोले के आफिस के बाहर देखा था चितरोले सामके तो मीटिंगे बाद दिमा गूम जाता है आज सर काम की बात में भी ऐस ऐसे टॉंट मारते हैं कि जी करता है कि इस्तिफालिक के उनके मूँ पे मारतों आई यह बात तरह पर जो भी आओ उनके आफिस के जाए बड़ अची है अच्छा जाए आई यह आए पर आप्स के भी अच्छी है सर आप और वियुक्स आई है मैं गाड़े लेका राता नीचा खीक है प्रग यू एक वुड़ो था देह… क्या हो रहा आपको? आपको तभी दोटीए नहीं? मैं? इस वेंगए उड़ो.. क्या हो क्या रहा आपको? क्या? उश बैक मैं के दॉए है? माम किसले तो कोई दवाई है हाँ? हाँ चार भू क्या है? ले? क्या हुए? अब ऐक निष्ट, क्या कर दू क्या हुआ है? क्या क्या हुआ क्या है उनको? महां इक हौँ? इसके तो सांस बंदोने लगी है तो आही से अस्व़क आर्टने है अच्छी पीजरी ठीक हो जाएगी तो अच्छा है उसके बस कोई आइडेंटिफिकेशन दिले जिसके जरेम उसके गर्वन को इंफार्म कर सके अरे डॉबर साप कैसी ये लर्की आपने उने लाने में तेयर करते हैं शी इस टेल क्या हमने तो पूरी कोशिश की थी मगर ऐसे पेशन को अपने पास कोई दवाई वगरा रखनी चाहिए ना तो हमें कोई दवाई मिली और नहीं उनके पास वो अस्तमा पम था नहीं अस्तमा नहीं था उसे नद असल उसे कोई बिमारी ही नहीं थी तो फिर उसे इंटरनल पॉईज़निंग वा था उसकी कि अधर वे लड़की एसा परसर वो लड़की तो मर्चु किये पर ताइस अक्या लड़की से मेदा वो कैसे हो मिल्च मेरी डिंग मैरी में होड़की düşün uważवड़की के पिट में तर वाम था इस लड़की के पिट में आ ESTा भीलोड़की के पिट में ऑम है पर संब यूपन नहीं हमानो बोम है chyba तो यह तो डटोनेटर के बाबंब और ए इस 25 ऩवार कि अल्लुक्त अब उत्की के शरीर पे इस बआमपा है क्योंग और नद्लाकी ना परण गवराद मिला? अब यृकि भीज बेए, इसके शरीर में कहीं भीज नाई और नहीं है यृकिज की बाश्य दिवल्ब फटेतर के बेना बॉं महि क्डो, अटेगा सचीन घ्रीगा क्योंकि इस बाम कार कैभिकल लीख हो चुका है, उसी की विजे से इसके पेट में जायर पिला इस लड़की की मौद हो गई, अब ये बाम कभी भी फड़ सकता है ये, देखो दॉना, अब साथ, अब साथ, बाइगा, प्लीज पहले से शथ था, इस शायर ऐसे कुछ अने वाला है, रज़त, सर्फ रज़त, संबाल के सर्फ, कौन सीतार काटो, है एक मनेट ये, लाबाला काटो, संबाल के Oh no Sir तो वायर काटने के बाद भी बॉम डिफ्यूस नहीं हुआ I can't लेकर जल्दी से बॉक्स लेकर रहा बॉम प्रॉफ बॉक्स Sir सम्हाल के एक मैं Thank God सही वक्त पर इस मुसिबत से हम बच गए अब समझ में आरा सर कोई भी इस लड़की को पैचाने के लिए सामने क्यों नहीं आ रहा था कि लड़की कोई मामूली लड़की निये सर एक मान अब बाउं थी इसका नाजाने क्या मिशन था दया जिसने भी एमानो बाउं बनाया उसका मिशन पूरा नहीं हुआ है हमने नाकाम कर दिया उसे उसके मिशन में लेकिने फिर से बाउं बनवाएगा दूसरा बाउं बनवाएगा सरे मिशन है कौन इसका तभी पता चलेगा जब हमें ये पता चलेगा कि यह लड़की कौन से? आज सेचन बताओ अच्छा लेकिन ठेक से बता किया तुमने? उस लड़के के गुमशुदा होने के रिपोर्ट किसी भी पॉलिस टेशन में नहीं लिखाए गई? अहाँ, मानों भॉम थी वो देखो सचे, नैसे कोई सामने आएगा नहीं उसकी फोटो सारे अखबार, इंटरनेट, निउस चैनल, सब जगा बिजवादो कोई तो पैचानेगा यह नि तुम यह करो फिर फिर मैं बताता हूं आगे क्या करना क्या बाई? आइस टी पीनी थी क्या, हाँ? गरम चाय को बरब जैसा ठंडा कर रहे है यार पहले बता देते अब कुछ सोच रहा था हाँ? क्या? क्या सोच रहा? मुझे लगता है कि वो लड़की मुझसे कुछ कहना चाहती थी कहना चाहती थी? क्या कहना चाहती थी? पता नहीं यार वो बार बार अपने बैग के तरफ इशारा कर रही थी तो फिर वो बारबार बैग के तरफ इसारा क्यो कर रही थी? वो सबता है बैग में उसके गैंग के बारे में को इनफर्मेशन हो वो बैग है ने तो मेरे बस? हाँ, गाड़ी में, चलो लेकर आदे तारीक जी है ठीक है, बात कर लो, बार बैग लेकर आदेँ हाई लो आतारी कादी कर दो हमसाई रूieran सबस्क्राइब! डाय वत्तत अब, डाय के खुल, डाय डाय कोछ तब खुब, डाय विशीत, रोगशीद हमला उस बैग के वजय से ही वाये तेख ने देख लियो गवाग के अंदर किया है मुझलमों के लिए ख़त्रा बन गया तो जानी सर उस बैक में सा क्या होगा जो लोगों ने तैयासर परहर्मा करतिया दया की जली वी गाड़ी का एक एक पूर्जा चेक करने को को सारूंगी को कोई नो कोई बड़ा चक्कर है कोई नो कोई बहुत बड़ा चकर है दोक्तर साब, कैसा है थे हैं? अब चुप जी है, डोक्तर साब, बताईए ना, दया कैसा है? दोक्तर साब, क्या हुआ दया सरको? वो ठीक तो हजाएंगे ना? अब कुछ बोलिए सरे? देखिए हमने उनकी जान तो बचा लिया है, लेकिन इस समय वो कोमा में हुआ और उमें कब वोश आएगा कि कहना बहुत मुश्किल है? वोश कब तक आएगा का क्या मतलब है, डोक्तर साब? हाँ क्या मतलब है? क्या कहना चाहते है? देखिए ऐसे cases में कभी गभी पेशन्ट को एक दो दिन में भी गोशा आ जाता है अब कभी गभी सानों लग जाते है एक अच्छ अच्छ नहीं एक वाइटर ने एक वाइटर एक वाइटर का ज्याभाज फाइटर मौक के साथ कई बार जूच चुका है वो और इस बार भी जितेगा, इस बार भी जितेगा वो हमारा अंदाज़ा सही निकला सर गया की कार में जिस बॉम का इस्तिमाल किया गया था वो ऑक्सिडाइजिंग सॉल से बना था काफी हलका बॉम था क्या हए या को wiggle जानतीchnों तारीक है, यह एक लकडी का तुक्डा है और यह लकडी का तुकडा बहुत ही अच्छी क्वालीटी का है मगर मिला कहां सी हे लकडी का तुक्डा लैदर बैग कर इस Fish तुकडे पर से व健 City जो उस लड़की के पास ता देखो यहां साल नखे काफी पॉलिश्ट लगता है यह लखडी काटकुड़ा है ना बस और ऐसी पॉलिश्ट किसी अच्छी वारनिश से ही आ सकती है वारनिश्ट से अच्छा और बाम के बारे में और क्या बता चला सब ठीक बैसा ही बाम था जैसे की उस लड़की के शरीर में मिला था लो इंटेंसिटी का ऑक्सिदाइजिंग सॉल्ट से बना ऑक्सिदाइजिंग सॉल्ट लगता है मुश्रिम इस तरह के बाम्स बनाने में एक्सपर्ट है सर एक बार वो मुजर में मुआरे हाथ लग जाए तो जो उसने दया सर के साथ किया है मैं उसका पूरा है साब लोगा सर दया को पता चल गया था कि उस लड़की के परस में क्या है इसलिए उरुक डर गए कि ये पात हमें भी पता चल जाएगे दया के जरी है इसलिए ये सब गुआ है मस दया आप कैसा है लट रहा है दया लट रहा है सर उनके लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि जीच जाएगा दया जीच जाएगा बाइस अब आपने इस लड़की को यह रास्ता जाता है वो लड़की भी इसी तरफ से आये थे चलके पूछता है शाद किसी ने देखा हो भाइस अब आपने इस लड़की को यह रास्ता है नहीं मैंने तो नहीं देखा भाइस अब आपने इस लड़की को कहीं देखा भाइस अब गौर से देखिए आपने इस लड़की को कहीं देखा मगर ये तो जे, उसकी मौत हो चुकी है मगर कैसे, उसी तो भली चंगी थी उस दिन? उस दिन किस दिन की बात कर रहा, बुद्वार की? हाँ साब, बुद्वार की बात कर रहा हूँ, इनके हाथ में एक बड़ासा बैग था भूरे रांका, काफी हडबड़ी में थी, एक आजबी से टक्कर होते होते हैं बच्छी और उस पर बारस पड़ी इसके साथ कोई और भी था? नई साब, बिलकुल अके लिए थी, लाजावाब रेस्टोरेंट से बहा निकल रही थी लाजावाब रेस्टोरेंट, कहाँ भी आईए? वो साब, वोरा लाजावाब रेस्टोरेंट ग्रेस्टोरेंट में सुविंग पूल पहली बार देख रहा हूं हाँ सर, आईए, कहाँ बैठना पसंद करेंगे सराब जिस काम के लिए हम आये हैं, वो खड़े रहकर भी हो सकता है मैं कुछ समझा नहीं, सर CID CID? जी इस पोटो को गवर से देखिया बुधवार को दोपहर तीन बज़े के करीब ये लड़की आपके रेस्टोरेंट में आई थी? हाँ सर, आई तो थी पर ये तो जी हाँ, ये मर चुकी है ओ माइ गॉड़ और आप लोग इसके खूनी को ढूंते ढूंते यहां तक आप पहुँचे पूनी तक पहुँचने के लिए कब कहा सुराग मिल जाए ये कोई नहीं बता सकता अरे अनुराग जी सर जी सर सर उस दिन टेबल नमबर तू पर इसी की जूटी थी सर क्या हो सर ये लोग सेडी से हैं और इनके सवालों का सही सही जवाब देना इस लड़की की मौत होगी मौत? जी हां मौत इस लड़की की बार में कुछ जानते हैं आप? हां सर ये लड़की बूदवार को यहां आय थी और काफी घवराई भी थी सब अकेली आय थी? हां सब पहले तो अकेली आय थी बाद में एक आदमी इससे मिलने के लिए आय था अचा एक आदमी आय था मिलने इससे? हां सब सूट, बूट, टै और हैट पहना हुआ था दोनों ने आपस में क्या बात की? कुछ सुना तुमने? नहीं सब पर उस आदमी के हावाव से ऐसा लग रहा था जैसे कि उस लड़की को डांट रहो डांट रहो? आँ सब अर उस आदमी ने एक घड़ी भी दी मैडम को हाथ में पहनने वाली और शायद वो समझा रहती कि घड़ी चलती कैसे जरूर वो घड़ी ही उस बॉम का डेटोनेटर होगी बॉम? किस बॉम के बात कर रहें सर आप? कोई नहीं असादमी का चेहरा याद है तुमा? नहीं सर्ब, वादमी के नदिक मैं जब भी जा रहा था वे हैट से अपना चेहरा चुपा ले रहा था इस रेस्टरूंट में सीचीटीवी कैमरा तो होगाई नहीं सर कमाल है रेस्टरूंट में स्विमिंग पूल है सीचीटीवी कैमरा नहीं अच्छ उन्होंने पेमेंट कैसे की थी? काट से? कैश किया था सर क्या का तुमने टेबल नंबर दो पे बैठे था? हाँ सर वहाँ है टेबल नंबर टू शायद इस टेबल और इन कुर्सियों पर अबवी उन लोगों की ँंगलयों की निशान हो एकाम करते हैं ये फनीचर डॉक्टर्स सार उंके के पास पजवा देता है सर इन कुर्सियों और स्टेबल पर सेकडों इनिसानों की अंगलियों की निशान होंगे है फिर उस आदमी और उस लड़की की अगलियों की निशान कना से होटे यह कैसे पता चलेग तर क्यूंँ नहीं पता चलेगा निखेल जरूर बांब बनाने अला अतंक वाद है उसके उंगलियों के निशान तो हमारे कर्मिनल डाटाबेस में होंगे ही अभी पता चल जाएगा सर हास्परेट से वो घड़ी मिल गई है इस शायद बॉंब को डेटोनेट करने के लिए इस्तिमाल किया गया था काफी महेंगे घड़ी लगती है ये सालू के आँ आजा देख इस घड़ी को बस रज़त का अंदाशा एक दम सही है दरसल ये घड़ी ही डेटोनेटर है ये इधि कि देख रहाओ ये ह reviews ये तो घड़ी का पुरजा लगता नहीं क्योंकि पूरी घड़ी स्टील किया है और ये इस द्कि श्रफ युचाबी पीतल कि और ये चाबी ही डेटोनेटर है माई गाड सिर पहले इस आदमी ने उस लड़की को मानो बॉम बना है फिर दया सर पर हम ला किया अपना जाने ये अगला बॉम कहा रखने वाला है सचेन, अगला बॉम प्लाइन करने से पहले ये तीतर हमारे पिंजने में होना चाहिए सर, सर एक मैच मिला है उंगलियों की निशान का कौन है नाम तो नहीं लिखा है और फोटो भी नहीं है लेकिन बस ये पता चला है कि पिछले दो सालों में ये पांच बॉम ब्लास कर चुका है आदमी देश के अलग-अलग हिस्तों में अच्छा, पिछले दो सालों में पांच बॉम ब्लास कर चुका है और अब छटा ब्लास करने जा रहा है अब ना कोई बॉम ब्लास होने देंगे हम किसी भी मासूम की जान नहीं जाएगी अब ये घडी ये डेटोनेटर ही हमें ले जाएगी उसके पास उस आतंकवादी के पास सब वो घडी गगन नाम के एक आदमी के है जो विहार नगर में रहता है विहार नगर तो फिर चलो उसके धर आप लोग है कॉन दिखे हम लोग C.I.D. से C.I.D. से? ये लोग C.I.D. से गगन घर में है ये लोग कोने माँ? बेटा ये लोग C.I.D. से आये हैं तुम से मिलना चाहते हैं देखो गगन हमारे सवालों का हमें सही सही जवाब चाहिए सही सही जवाब समझे क्या काम करते हो? वो जवाला जोड़ पे पावाजी का बाखला है साथ मेला कितने पैसे कमा लेते हो महीने मा? यही कोई 6-7,000 पे महीना 6-7,000 रुप्य महीना? सुन लिया माजी आपका बेटा महीना 6-7,000 रुप्य कमाता है मगर घड़ी खरीता है 1.500,000 रुप्य की फिर्त मा? यहीं, फिर्त महीना की गड़ी है, न? किस गड़ी की बाद करने आप लोग? इस गड़ी की इस गड़ी की बाद कर रहा है समझे? क्यों, गगण? कुछ याद आ रहा इस गड़ी को तेख कर? लेकिन आप ये सारे सवालात मेरे बेटे से क्यों पुछ रहे हैं। क्योंकि ये कोई मामूली घड़ी नहीं माजी। कोई खास घड़ी है ये खास घड़ी। एक बॉम का डेटोनेटर है। बॉम। जी हाँ बॉम। इस पर ये जो चाबी है ना, उसके दबाने से बॉम ब्लास्ट हो सकता है। क्यों का खास? माजी, आपका बेटा गगन गलत लोगों से मिला हुआ है। ये जूट है माँ, ये घड़ी तो मैं किसी और के लिए खरिगता था। वो एक घड़ी खरीदने पर मुझे 20,000 रुपर देता था। मगर मुझे नहीं मालूम था, वो इन घड़ी का इस्तेमाल गलत काम के लिए करते है। तो अपना दिमाग लगाना चाहिए था। कोई एक घड़ी खरीदने के लिए तुम्हें 20,000 रुपर क्यों देगा। साहब, साहब मेरा बिटा निर्दोष है, अब इसे माफ़ कर दीजिये। गगन निर्दोष है या नहीं ये तो पता चली जाएगा। तिकिन बता, ये लोग कैसे मिले तुमें। वो लोग मेरे दुकान पे पावाजी खाने आयते साहब। उन लोग ने कहा, क्या मेरे काम करना चाहता हूँ। मैंने सुचा इसी बाना में कुछ पैसे कंबालूंगा साहब। अभी का मिलेंगी। पता नहीं साहब। जब उनको जरूरत होती है ये फोन करके खुद ही संपर्क कर लेते हैं। जब उन्हें जरूरत होती है तो वो खुद संपर्क कर लेते हैं। अब तो हम संपर्क करेंगे उनसे। हम संपर्क करेंगे। जी मालदार पाटी है बोस। पांच करोड का रोकडा लेकर आई है, पर माल उसको अबधी चाहिए. पांच करोड का माल? तुमने पता किया वो किस गैंका है? नहीं, बोस, ये तुम मैंने पूछा ही नहीं. पेवकूफ, हमारे इस धंदे में किसी पर भरोसा नहीं किया जा सकता. तुम्हारी इस मालदार पार्टी पे मुझे शक हो रहा है. ए! पांच कम! और अंदर कैसे घुशाए? बोस, यही तो है वो मालदार पार्टी. हम तुम पर भरोसा करता है. तुम हम पर शक करता है? हमरे तलाश ही लेते हैं तुम. हम इदर पे डील करने को आया है. तुम को क्या लगता है? हम जेब में गन लेके गूपते हैं? तुम सोचता है कि हम जेब में ऐसे हाठ डालेगा और आप अईसे गन इका लेगा है? मैं! मॉबाइल. नाम क्या है तुमारा? डोगा. इस तरह का बॉम चाहिए तुम्हें? मानो बॉम. तुम गलत यगे आया हूँ. जी नहीं, बिलकुल सही जगा आया हूँ मैं. इस लड़की को मानो बॉम तुम ही ने बनाया ना? कौन हो तुम? C.I.D. है! बॉन डालन सापको! फाल! बॉस! कि वह पल ओुम है जलओगा! बॉसरए को जांके बुम है कि लगद! जो सुरहां से निकल गया साथ. कोई बात नहीं. शालिन भाग गया. लेकिन तक और कहां तक भागेगा? आँ साहब. मैं यहुशालिन का खास आदमी. उसका राइटेंड. दया की गाड़ी में वो बहुब शालिन नहीं रखवाया था, साहब. लोगों को मानों भाग भी वहीं बनाता है, साहब. यह फोटो देखो. क्या जानते हैं अस लड़की के बारे में तुम? यह सारा लेक के पास वला गर में रहती थी, साहब. बस इसके लावा मुझे कुछ नहीं पता, साहब. सारा लेक के पास वला गर. जाना पड़ेगा वहाँ पर. जी, कहिए? गर के मालिक से मिलना चाहते हैं. कोई उनसे के C.I.D. आईए. जी, आईए. साहब, C.I.D. वाल गाए हैं. C.I.D.? तुम जा. जी, कहिए? अब तरन है, इस गर के मालिक? जी, नहीं. मैं सुकेतू हूँ. तरन जी तो ऑस्ट्रले में रहते हैं. मैं इस घर की देख बाल करता हूँ. और ये बागी के लोग को होने? ये सारे किरायदार हैं. ये दोनों कॉलेज में कड़ते हैं? और ये तिनों कॉल सेंटर में काम करते हैं. पतला पांच लोग. लेकिन हमने तो सुना था कि यहां पर छे किरायदार है. उन्हें छट्टा किरायदार कहा हैं? कई दिख नहीं रहा है. सर, शायद आपने गलत सुना होगा. सुकेतूजी को मिलाकर हम यहां छे लोग ही रहते हैं. अच्छा, अच्छा, हमने गलत सुना. क्या नाम है आपका? मोना सर्. तो फिर मोना जी, ध्यान से सुनिये. CID कभी गलत नहीं सुनती. समझे आप? छटी किरायदार यह है. नाम कोयल. कुछ यादा हैं? यह यह तो हां मर चुकी है. मगर कैसे? इसका जवाब तुम लोग दोगे. बताओ, कोयल एक मानव बाम क्यों बनी? कोयल मानव बाम थी? बस! बस करो एना तक! अचुपचा बताओ, क्यों चुपा रहे हो तुम लोग हमसे? कोयल के बारे में. बताओ जल्ली. सर्. हम कुछ नहीं चुपा रहे हैं. हम बेगुना हैं, सर. बेगुना लोग छूट नहीं बोलते हैं. समझे? सचीन, सब को ब्यूरो ली चलो. ब्यूरो चलो. रुक्ये, सर. मैं आपको बताती हूँ कि सच क्या है. सर, पास दिन पहले राख डेड़ बजे. सचीन ही चल ली है. यह मठ चुका है. हे भगवान, कोईल तुम्हें खून कर दिया. अब क्या होगा? नहीं नहीं, मैंने इसे जान मुझ के नहीं मारा. यह इंसान हमारे घर पर चोरी करने कुजाता. और मैंने इसे देख लिया. और मुझ पर हमला करने रगया. और मैंने आद पर अक्षय करने के लिए इसमें गोली चला थी. ऐसे कैसे गोली चला थी तुमने? गन दिखा कर से डरा भी तो सकती थी. हमें भुला ले थी. सब कुछ इतनी जल्दी जल्दी हो गया. एकुछ समाजी नहीं आया मचे. लेकि तुम्हारे बात एक गन कहाँ से आया. सुरी, Simran. मैंने तुम लोगों को बताया है नि. ये गन हमेशा मेरे पास रहती है. और सच्ची में इस गन का में बस लाइसेंस भी है. सच्ची बोल रही हो? अब करना क्या है? करना क्या है? CID को बलाते हैं? और सब सच सच बता दिते हैं? हाँ. नहीं नहीं, Simil. तुम आजमत करो, प्लीज. देखो. CID मेरे बात भरोसा बिल्कुल नहीं करेगी. वोलो, मुझे फासी पर चड़ा देंगे. कोयल थीक कह रही है. CID तो क्या? सुकेतियू? और बाकी की लोगों को भी इसकी बात भरोसा नहीं होगा. और बेवज़े, इसकी जिन्दीगी खराब हो जाएगी. और वैसे भी, यहादमी कोई नेक इंसान तो धानी, चोर उचकता ही था. एक काम करते हैं, इस लाश अर्स राज को किसी ऐसे जिगर अपना देते हैं, जहांसे सफर को ढूंडना पाए. एक खोन पर परदा डाला तुम दोनोंने. लगता है चोर यहीं चाहे है. सर! क्या है निकर? सर, इस दर्वाजे के इस साइड का काच जानबूच के तोड़ा गया है, सर. यह देखे. क्यों? दर्वाजे का काच तुटा हुआ है. और दर्वाजे के वाँ खून पड़ा है. भूल गये हैं साफ करने के लिए? बाकी यह से सब कुछ साफ किया है? क्यों? चुपचा बताओ! कहां पे चुपा के रखी है उस चौर की लाश! बताओ जल्ले! सर, पास की जमीन में ही काड़ के रखी है! बताए तुम लोगों ने कितना बड़ा जुर्म किया? क्या सजा होगी तुम लोगों को? जलो दिखाँ हमें! कापे गाड़ी है लाश! सरुन के क्या चला है तुने यार? कब साम पूझ रहे कि क्या पता चला? यार तुम बताने को थायार है नहीं है कि कुछ पता चला क्या नहीं? हम तो दया के तवियत को लेकर परिचाने और तुम इस तरह से बरताव कर रहा है अरे यार दया की चिंता मुझे भी है? इसलिए इस केस में मैं हर एविडेंस की इतनी बारी किसे जाच करना चाहता हूं ताकि मुझसे कहीं कोई गंती की गुंजाईश ही न रहे अर तुम इर बता न, कोयल ने जो इस चोर को मारा उसके लाज से तुझे क्या पता चला बता पता ये चला है बस, इस चोर को कोयल ने नहीं मारा क्या? लेकिन कोयल के दोस्तों ने तो बताया कि उसने अपनी जान बचाने के लिए इस चोर को गोली मारे थी नहीं रज़र, ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि इस चोर पर जो गोली चली है वो कोयल की गंद से नहीं चली तो क्या फिर इस चोर ने अपनी ही गंद से अपने आपको माट लिया नई साचिन गोली चोर की इस गंद से भी नहीं चली गोली इस चोर की गंद से भी नहीं चली गोली कोयल की गंद से भी नहीं चली तो तुमारे कहने का मतलब है कि किसी तीसरी गंद से गोली चली मतलब उस वक्त कोई तीसरा आदमी भी था वहाँ पर हाँ बॉस बिल्कुल वहाँ पर कोई तीसरा आदमी भी जरूर था दर्वाजे के पास जो सूखा हुआ खून आप लोगों को मिला है तो ना तो इस चोर का है और ना इकोयल का है कौन है ये तीसरा आत्मी आप लोग सी एडिस हैं ना और आप मिश्चप्तर रणे इस गर के मालिक जी, देखा मैंने कहा था ना आपकी फ्लाइट के से रही, कोई तकलीफ तो नहीं हुई जी नहीं सथ, फ्लाइट में कोई तकलीफ नहीं हुई और यहां आकर जो कुछ भी सुना उसे सुनकर तकलीफ बहुत हुई सुकेतू को किरायदा रखने से परे सावधानी बरतनी चाहिए थी पर उसने ऐसा नहीं किया सर मैं तो यह सोच चुका हूँ के अब इस घर में कभी कोई किरायदा रखंगा ही नहीं और यह लोग भी आज ही इस घर को खाली कर रहे है नए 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 अब तो इस घर से कोई बार नहीं जा सकता जब तक हमारा इंवेस्टिकेशन पूरा नहीं होता पर आप सब को हमारे साथ फोरेंसिक लेबाना पड़ेगा खून देने के लिए खून देना होगा? लेकिन हमारा खून लेने से क्या होगा? आपके खून से पता चलेगा कि उस दर्वादे के मारा जो हमें खून मिला है वो किसका है? क्योंकि वो खून ना तो कोयल का है और ना उस चौर का लिकिन ये कैसे हो सकता है? ऐसा ही हुआ है वो खून ना किसी और आदमी का है इस केस में कोई तीसरा आदमी बीशामिल है मतलम कोयल ने सिम्रन और मोना को जूटे कहानी सुनाई थी कोयल ने जूट कहा या फिर सिम्रन या मोना ने ये तो पता चली जाएगा डी एन ए टेस्ट के बाद तब तक हम देखते ही वो खून किसका है देखो अच्छी तो बसे देखो कुछ न कुछ तो हमारे नजरों से चुटा है पिछली बार इस बार मिलना चाहिए कोई न कोई सुनाख सर्थ सही देखे परदार्ट का ने का हुक वहां पड़ा हुआ था हाँ कुन भी लगाया इस पर यह देखो यह हुक यहां पर था हो सकता है यह तीसरा आदमी बुना करकि यहां से भाग रहा होगा तो इस हुक से टक्राया और उसका खून नीचे गिर गया सर यह देखिए सोने की अंगूठी सोने की अंगूठी किसकी है यह सोने की अंगूठी सर हम ते अंगूठी पहली बार देख रहे यह हम मैंसे किसी की भी नहीं है सर यहां तो हर आदमी एक दूसरे को बचाने में लगा हुआ है सच क्या है कोई बताना ही नहीं चाहता चला कोई बात नहीं अगर आप नहीं बताना चाहते तो वो जोहरी बताएगा जिसने यह अंगूठी बनाई है पर जोहरी का नाम है वी जे विराज जुएलर्स सर ये है वो टिकको जिसकी वंगूठी है निकिल पकड़ो उसे जल्दी बागो सरो बस में बागों किलिए सर चलो जल्दी निकिलो सर ये इस बस में है वोड़ो बहुत बड़ी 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 मुसीबत में फस चुका हूँ सी आईडी वाले मुस्तक पहुँच चुके है तेखो कहा पर है वो मुस्तक बड़ी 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 इसकी मौट भी नहीं ले पड़े कहीं से किसी ने जहर तो नहीं दिया इसके पास जो पार्सल था बॉक्स वाला वो ढूंडो देखो इस पार्सल को डूंडो सब पार्सल तो कहीं नहीं लगता है वह यह आदमी लेके फरार हो गया देखिए हम लोग सी आईडी से हैं इस आदमी के मौत हुई है शायद इसका खून हुआ है हम जानना चाहते हैं कि इसकी इस बगल वाली सीट पर कौन बैटा था कोई बता सकता है कोई जानता है वो तो सरी इस बस्टॉप में उतर रहिया अदमी यही पर उतर गया इस टॉप पर जाना कहा गयब हो गया सरी वही तो गयब कहा हो गया यह जानता और ते ऐसी क्या किमती चीज है उस लपनी के बॉक्स में जिसकी वज़े से एक के बाद एक खून होते जा रहे है श्रया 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 तुम कार चल मैं दैसर के पास रुकती हूँ नहीं पुर्वी मैं यही रहूंगी श्रया एसी पिसा का ओर्डर है तुम जा और तुमने कुछ खाया अहां मैंने खा लिया श्रया क्या हुआ अहां अहां उन्ठीको बस थोड़ी थकावा थोड़ी है लो पानी प्यों मैं पानी नहीं पी सकती नहीं पी सकती मतलब सुरी पुर्वी मैंने तुमसे जोड़ का कि मैंने खाना खा दिया उन्हों मेरा व्रत है व्रत? दयासर जल्दी ठीक हो जाए इसे लिए? सिर्फ दयासर के लिए नहीं हमारे पुरी टीम के लिए पुरी टीम के लिए? अगर एसेपी सर को परता चलेगा ना तो वह बहुत नाराज होंगे पुर्वी प्लीज एसेपी सर से कुछ मत कहना तुम बाहर आओ चलो पुरी चलो स्रेया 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 ये लिए ये नर्दी आप ये लिए ये नर्दी वेश्या मेरे लिए से क्यों कर दी को पुर्वी पुर्वी प्लॉट पुर्वी प्लॉट ये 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 ओनो बोंब लास्ट मैं हाने ने सकता ये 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 प्वग्चाई धब में अरी नगिए कि फिस दूब अली रग। झाल! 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 अजय को फ्टीज कर दूर का जब तर और ताजुन कर दो अँछ क्लिक्न एंजॉब कर दो दो